कन्नोच जिला मुख्याले से 45 किलोमीटर दूर घिलोई में जीटी रोड पर शुकरवार की शाम हुई भीशन बस दुरगटना को लेकर हल्चल का सिलसिला जारी है रविवार को परदेश के पंचायत राज मंत्री और जीले के प्रभारी भुपेंदर सिंग भी कन्नोच पहुँचे और उन्होंने विभीन अस्पतालों में जाकर घायलों का हाल चाल लिया चोधरी ने आला अफसरों को बेहतरीन चिकित्सा सुईधाय मोहिय कराने के नितेश दिये साथ ही यह भी कहा कि जुरूरत हुई तो संजे गांदी आयूर विज्ञान संस्थान ने घायलों का इलाज करवाया जाएगा मंत्री भुपेंदर सिंग्चोधरी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि घायलों को बेहतर इलाज मुहिया कराया जा रहा है परदेश सरकार ने घायलों के मदद के लिए 50,000 रुपए का चेक वित्रन कर रही है विपक्ष को नसीहत देते हुए उन्होंने कहा कि दुखट घटना पर विपक्षी नेताओं को राजनिती नहीं करनी चाहिए हाथसे के कारणों की भी जाच की जा रही है जो भी दोशी होंगे उनको बक्षा नहीं जाएगा कन्यो जूपी से समधाता शुभम कटियार की रिपोर्ट इस रखना को लेके रानपुर के ट्रांस को राइग जाज सौपी है जाज प्याने के बाद ही पाजज रिपोर्टाने के बाद ही कोई कारवाई से कारवाई से कार परिक्षन करा रहा है जो लोग दोशी हैं सब के खलाब करवाई के जाएगा J.B.D. Banquets लाए है इंक्रेडिबल मारिज पलेस राजगराना और फानेस बांक्वेट राजगराना और जोती गार्डन वोल्ड-क्लास केटरिंग, सेंट्री एर कंदिशन, लुष ग्रीन लॉंस, स्टेट अफ जाजगराना और जोती गार्डन आजगराना और J.B.D. Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेस रबरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घन्नेवाद